नमस्कार दोस्तों मेरी चैनल में एक पर फिर से आपका स्वागत है मैं आज आपके लिए देखिए ये क्रोशी से बनने वाला बहुत ही प्यारा सा और सुंदर सा फूल का डिजाइन लेके आई हूँ तो देखिए हम इसे कैसे बनाएंगे तो देखिए हम इसे कैसे बनाने के लिए पहले मैंने देखिए ये अपना दस नंबर का क्रोशिया ले लिया है एक कैंची और किसी भी कलर का अपने ये धागा ले लेना है देखिए इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने अपनी ये इस दागर पार सिंगल करोशिय के लिए डिया को थागर जो च्छेंद बनी ओस्ट सिंगल करने में युद्व स्लीपस्टिच बना लिया दूंद लिहीं, मैं एक चेन लेंगे 되고 में लीुदी है कि विर बीच में है要ने 23 संगल करोशिय के लिया देखें Алवी हने तरह से एक है कि दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, गयारह, और यह, बारा, देखी, मैंने अपने यह, बारा स्लिप स्टीच और यह पात है, उसके बाद, उसके बाद, मैंने क्या करना आप कर अगला इसके बाद देखिए यहां पे अपर अपनी ये 2 चेन ले लिया है तो चेन लेने के बाद देखे यहां पर यह देखिए अलगलग तरह से आपको यह वी टाइप में यह फंद्धिदर लिख रहे हैं अब Azji में लिए उस से अगली चेन में यह देखिए ट्रिपल क्रोश्य लगा लें तीन और यह पूरा छोड़ना नहीं है एक थागा इसका हमने ऐसे रहने देना है फिर से देखिए दो बर थागा रोल करेंगे देखिए मैंने इस वी स्टिच में सेम में डाला इस तरह से थागा लिया देखिए इसके यह तीन लगा जो है वह हमने इसका हर बार बचा के रखना है देखिए तीन त्रिपल क्रोश्य ले लिए है मैंने फिर से यह चार ट्रिपल क्रोश्य होगे हमारे और यह पांच त्रिपल क्रोश्य होगे हमारे देखिए पांच त्रिपल क्रोश्य होने के बार देखिए इस तरह मेर इस तरह से हमारी स्टिच आगे है अब इन छे का मैंने देखिए इस तरह से एक बना दिया फिर एक चेन ले लेंगे फिर से दो चेन और मतल टोटल यह तीन चेन ली है अब उसके बाद यह जो हमने जिस स्टिच से हमने धागा उठाया था यह जो ट्रिपल क्रोश्य है उसमें दोबारा इंसर्ट नहीं करना है उससे अगली वली चेन में देखिए मैंने यहां पर उससे अगली चेन में नेक्स चेन में मैंने यह जैसे इस चेन में मैंने बनाया है तो इससे अगली चेन में मैंने अपना यह सिंगल क्रोश्य लगा लेना है देखिए इस तरह से देखि ट्रिपल क्रोषिया ले लेने है ये तो चेंज के बाद ये फिर से देखिए है ये इस तरह से देखिए दू बन गए एक होगे टिपल क्रोषिया हमारा मिरा हुआ कि दो टिपल क्रोषिया कि तीन चार और यह पांच तर्फ टिपल क्रोशे और एक चैन ली टोटली यह 6 हमारे यह फिर से यह फंदे उपर आगे हैं यू फिर से देखिये गडियाय फिर से चैन 3 यह क्ते हम सब और सित्त अग्ली में जो चैने सिंगल सेने लेना है की है फिर से चैन 2 दो नहीं रहनी यह चाहरे है ट्रिपल क्रोशिया लेने हैं फिर से देखिए एक दो तीन च्यार पांच देखिए पांच ट्रिपल क्रोशिया लेने के पर फिर से मेरी च्यार लेने च्यार प्रिपल क्रोशिया लेना है फिर से दुबारा वैसे ही चैन टू अगली चैन में अगली वी में हमने फिर से पांच ट्रिपल क्रोशिया ले लेंगे एक दो तीन च्यार पांच ट्रिपल क्रोशिया होगे मतलब यह च्यार फंदे आगे फिर से यह च्यार का एक चैन ट्री फिर से अगली वी में हमने यहां पर सिंगल क्रोशिया ले लेना है फिर से चैन दो दो चैन लेंगे फिर से अगली वी चैन में हमने पांच ट्रिपल क्रोशिया दो बारा से धाकर रोल करेंगे पांच ट्रिपल क्रोशिया एक दो तीन चार पांच प्रिपल क्रोशिया बारा से लेना है हुआ दो से शे खोगी हमारी चेर से ऐक फिरसे त्रिपल क्रोशिया दीन हमने सिंगल चेन ले लिए सौरी तौडशे उससे अगली वी चेर में हम फिर शेंवी से पानच ट्रिपल क्रोशिया लेंगे देखेहिस तरह से यह देखिए दोबर धागा रोल किया अगली वीचेन में इंसर्ट किया लेकिए चार का तीन इस तरह से दोबर धागा रोल किया फिर से यह देखिए दो यह इस तरह से कि तीन हो गे है मरे ट्रिपल क्रोशिया है चार है और यह परच अधिए पांच ट्रिपल क्रोशिय और एक जो हमने चैन लिए उसके वेशिए चे टोटल है हमारे इस फंद आ गए हैं फिसे चे का एक है चेंट री उससे अगली जो लास्टिच बचा है उसमें हमने फिर से यह एक सिंगल क्रोशिय लगा देना है कि इस तरह से और उससे अगले यह जो बेस्टिच है यह स्टिच का यह जो नीचे का फंदा है यहां पर हम एक वार के स्लिप स्टिच बना देंगी कि इस तरह से मैंने अपना स्लिप स्टिच बना लिया है और चेंट लगा के मैंने अपना कर दाधा है तार यहां से कट कर देना है एस तरह से हमने यह थागा कीच दिए द키े टोटल मुरी दॉट रियाए 46 पटलब मेचा पैटल मि mathाल। चे चेयों बनेंगी इस तरह से डेखे विपर चैंज से जानल। मेरा यह फूलिया के तियार हुआ है मैंने यह और कलर्स में भी बनाया है देखे बहुत ही असान फ्लावर का डिजाइन है यह आपको भी जिस भी कलर में यह डिजाइन अच्छा लगे देखे यह इसकी फ्रंट साइड है यह इसकी बैक साइड है कुर आपको जिस भी कलर में ये फ्लावर अच्छे लगे तो आप प्लिस OS बनाए और अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगे तो प्लिस मेरी वीडियो को लाइक करे रहे मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को शियर करें थैंक यू बबाई